नमस्कार आपका स्वागत है देश परदेश सम्वा चैनल में आज हम बात करेंगे पाक फौज के प्रमुक जनरल असीम मुनीर द्वारा नियंटरन रिका पर हाल महीं की गई यातरा के बारे में जहां पर उन्होंने अपने फौजियों को कश्मीर की कस्में दिलवाई हैं रसी जल गई बल नहीं गया पाक फौज और उसके जनरलों के लिए शाहिद यही का जा सकता है पाकिस्तान के आर्थिक हालात किसी से चुपेवे नहीं हैं और पाकिस्तानी जनरल असीम मुनीर नियंटरन ड्रेखा पर फौजियों को कस्में खिलवा रहे हैं कश्मीर की पाकिस्तान के थल से न प्रमुक जनरल असीम मुनीर ने गुरुवार 6 अप्रैल को पाक अधिकरित कश्मीर में नियंटरन रिखा के पास इस्तित अग्रिम चोग्यू की अपनी यात्रा के दारान कहा कि पाकिस्तानी से न हर तरह के खत्रे से देश की संप्रभूता और छेत अधिकरि अखंडता की रक्षा करेगी पाक फौज के प्रोपेगेंडा विंग इंटर सर्विसेस पब्रिक रिलेशन्स के अनुसार जनरल असीम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तानी फौज कश्मीरियों के उचित कारण का समर्थन करने के लिए द्रिणता से खड़ी है पाकिस्त पर अवैत कबजा करने का आरोप लगाते वे जनरल मुनीर संयुक्त रास्ट के प्रस्ताओं का राग अलापना नहीं बुले जनरल मुनीर ने कहा कि पाकिस्तानी से ना संयुक्त रास्ट के प्रस्ताओं के अनुसार जम्मू और कश्मीरियों का समधान चाती है पाक फौज पाइस्तारी तता समर्पड से अपने फर्ज निभाएंगे। फौजियों के काम की उन्होंने जम कर तारीफ की और कहा कि वे अपना मनोबल उचा बनाए रखें। पाकिस्तानी फौजियों की तारीफों के पुल बांधते और हौसला अफजाई करते जनरल मुनीर को पाकिस्तान की दिन बदिन खराब होती जा रही आर्थिक इस्तिती से फौजियों के डावाडोल होते मनोबल और उहापो की पुरी खबर है। वहीं भारत ने पाकिस्तान को दिर्टा से कहा है कि किंद्र शाशित प्रदेश, जम्मू कश्मीर और लद्दाक भारत के अभिन और अविभाज अंग हैं और हमेशा रहेंगे। गौर हो कि बारत और पाकिस्तान के संबंद कश्मीर और आतंकवात के मुद्दे पर तनाव पूण हैं। वहीं भारत सरकार की और से 5 अगस 2019 को संविधान के अनुच्छेद 370 को निरस्त करने, जम्मू और कश्मीर के विशेश दर्जे को रद्द करने तथा राज्जी को दो केंद्र शाशित प्रदेशों में विवाजित करने के बाद दोनों देशों के संबंद और भी खराब ह गए और व्यापारिक तथा राजनीक बादचित भी बंद हो गई बता दें कि नियंतरन रेखा की जन्रल मुनीर की यह दूशरी यात्रा थी जम्मू कश्मीर को बाढ़ती नियंतरन रेखा पर दोनों ही तरप से फौजों का भारी जमावड़ा है जहां लंबे अर्से तक जड़पों और तोप खानों से गोली बारी होना आम बात थी नोवंबर 2003 तक दोनों सेनाओं के बीच 740 किलो मिटर लंबी नियंतरन रेखा पर गोली बारी होती रहती थी तब परमाणू शक्ति संपन दक्षिड एशा के दोनों देशों ने एक बड़ा फैसला किया कि गोल युद्विराम में गोली बारी यदा कदा होती रही पाक फौच की तरफ से गुस्पैट और हत्यारों मादक पदार्तों तथा नकली नोटों की तसकरी के भी प्रियास होते रहे लेकिन 2016 में तस्वीर बदल गई और आए दिन युद्विराम को पाकिस्तान तोड़ता रहा क्योंकि उसे कवर फायरिंग देनी होती थी आतंक वादियों को भारत में गुसाने के लिए फरवरी 2021 में दोनों देशों ने एक बार फिर 2003 में जो सहमती बनी थी उसी के आधार पर नियंतर्ण रिखा पर शान्ती बहाल करने का स्वागत योगिक अदम उठाया है पर फरवरी 2021 में सीमा पर शान्ती बनाए रखने पर जो अपस में सहमती बनी थी उसका बेजा फायदा उठाते वे पाकिस्तान ने ड्रोन का बेजा इस्तेमाल भारत में आतंक वाद को बढाने और अस्थरता फैलाने में किया है लेकिन जब से भारती हिसेना ने ड्रोन के खिलाब कारवाई करना शुरू किया है तब से ड्रोन का पाकिस्तान से आना जरूर कुछ कम हुआ है आज के इस अंक में वसित नहीं आप चनरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहे और इसे सब्सक्राइब भी कर लिजे जाहिए